पुलिस की गोली लगने के बाद गिरफ्त में आए इनामी बतमाश कनहिया और विजेंदर जो इस बाइक पर सवार होकर गाजेवाद से पुलंचैन में लूट की वारदात को अंजाम देने आ रहे थे पुलिस को इसकी भनक लग गई और सिकंदरबाद पुलिस ने एनच 91 पर जैसे ही रुखने का इशारा किया तो पुलिस को देख बतमाशों ने फाइरिंग चुरू कर दी दोनों तरफ से फाइर पुलिस को मिल नहीं पा रहा था तो यह किसी बड़ी गटना को अंजाम देने के लिए क्योंकि इनका इक शाथी अभी जेल में बंद है उसको छोडाने के लिए पैसा खटा कर उसको छोडाने के प्रयास में थे जैसा इनने पूछतात में बता है यहां मंडी है मंडी में य किसी बड़ी व्यापारी को पर राते हैं लूटने के लगवागत तीन बज़े के खरीब निकले और तीन बज़े लूटने के प्रयास में थे तो कि लोग उस समय सोई रहते हैं थोड़ा ऐसे में जो है इनको मौका मिला है पहले भी नहीं बारता लगवागत इसी टाइम प पुलिस की गिरफ्त में आया ये इनामी बदमाश कनहिया जो खुद बता रहा है कि वह दोनों किस तरह से लूट की वारदात को अंजाम देने जा रहे थे कनहिया की माने तो बुलंचर जेल में इसके साती बंद है जिने छुड़ाने के लिए पैसों की जरूरत थी और पैसों की जरूरत को पूरा करने के लिए ये बदमाश आज गाजयवास्ते पुलैंचेर में लूट की वारदात को अंजाम देने जा रहा है थे बदमाशों के कपजे में से एक मोटर सैकिल, एक पिस्टल, एक तमंचा और कुछ जिंदा कार्थूस परामत किये गए है पुलिस ने घायल बदमाशों को जिला अस्पताल में भरती करा दिया है कमल पवार के साथ तेज निखाई के लिए जनपत पुलैंचेर से रिजवान अंसारी के रिपोर्ट